फाइनली गाइस, अगर आपके वीडियो पर जो सो व्यू नहीं आ रहा है, आपके वीडियो पर जो सो लोग क्लिक नहीं कर रहे हैं, तो इसका मेन कारण जो है वो है थंबनेल। जी हाँ गाइस, अगर आपके वीडियो पर जो सो थंबनेल सही नहीं रहेगा, वो दिखने में अच्छा नहीं लगेगा, तो लोग जो है सो आपके वीडियो पर क्लिक ही नहीं करेगा, और जब क्लिक नहीं करेगा तो आपकी वीडियो पर जो सो व्यू नहीं आएगा। तो इस स्थिति में जो सो आपको अपने थंबनेल को सुधारना चाहिए, आपको अच्छे से अच्छे थंबनेल बनाना चाहिए, ताकि जो सो लोग जब आपके वीडियो उनके सामने में जाए तो उस पर जो है सो क्लिक करने में मजबूर हो जाए। तो चलिए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि आप जो सो प्रोफेशनल थंबनेल कैसे बना सकते हैं। तो बड़े-बड़े यूट्यूबर जो थंबनेल बनाते हैं उस प्रकार का थंबनेल जो सो आप कैसे बना सकते हैं। तो चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर और आपको बताते हैं सारी जानकारी। वीडियो पसंद है तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
जितने भी आपको यूट्यूबर हैं, जो बड़े बड़े यूट्यूबर हैं या फिर छोटे यूट्यूबर हैं, सभी लोग जो है सो पिक्सल लैब से ही अपना थंबनेल बनाते हैं, तो इसलिए हम आपको इसी पर बता रहे हैं। तो सबसे पहले जैसे आप ओपन करोगे तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। यहाँ पर जो है सो थंबनेल बनाना अगर आप सीखना चाहते हैं तो वीडियो को पेशेंसफुली देखना होगा, ध्यान से देखना होगा, इधर उधर भगाना नहीं है, तभी आपको समझ में आएगा। इसलिए हम आपको पहले बता रहे हैं कि आपको वीडियो को गौर से देखना है। और पहले बार ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पर देख सकते हैं ये साइज जो है आपको साइज सेलेक्ट करना होगा। यहाँ ऊपर में थ्री डॉट का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पर इमेज साइज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पर देख सकते हैं कस्टम वाला जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर नीचे में देख सकते हैं Youtube thumbnail, तो आपको Youtube thumbnail ही बनाना है, तो यहाँ पर Youtube thumbnail पे क्लिक कर देना है और ओके पे क्लिक कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पर जो है सो Youtube thumbnail का जो साइज होता है सोलह अनुपात नौ यानी सिक्सटीन अनुपात नाइन जो है सो इसका रेशियो है। ओके पे आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जो है सो अब आपका साइज सेलेक्ट हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं टेक्स्ट वाला है, इसको यहाँ पर क्लिक करके इस पर यहाँ पर ऊपर में डिलीट का ऑप्शन है, आपको डिलीट पे क्लिक कर देना है। अब जो है सो हम आपको थंबनेल बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। इससे पहले हम आपको कुछ चीज़ बताना चाहते हैं। ये चीज़ अगर आप नहीं देखोगे तो आपको जो है सो ऑप्शन खोजने में ही प्रॉब्लम हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं नीचे में आपको तीन ऑप्शन मेन मेन वाला आपको दिखाई दे रहा होगा। पहला है ए लिखा हुआ, तो ए वाला जो ऑप्शन है आपको उस स्थिति में काम आएगा जब आप यहाँ पर किसी भी चीज़ को लिख लिखोगे। जैसे यहाँ पर हमने देख सकते हैं, यहाँ पर जो है सो हमने कुछ लिखा, लिखने के बाद ओके किया, तो ये जो लिखने वाला है न्यू टेक्स्ट, इसमें जो है सो लिखावट वाला जब कुछ करोगे तो उसमें जो है सो आपको ए वाला जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके यहाँ पर इसमें कुछ कर सकते हैं। जैसे लिखावट का आप साइज चेंज कर सकते हैं, उसका जो है सो कलर चेंज कर सकते हैं, इस उसके बैकग्राउंड में जो है सो कुछ लगा सकते हैं, जैसे कुछ इस प्रकार से, या फिर उसको अगर आप बोल्ड करना चाहते हैं तो यहाँ पर मोटा कर सकते हैं। तो ये सब जो है सो आपको ए वाला जो ऑप्शन है वो होता है लिखावट वालों के लिए। अगर आप इस पर कोई भी फ़ोटो का अप्लाई करोगे तो फ़ोटो वाले के लिए यहाँ पर देख सकते हैं बीच वाले जो ये ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना होगा।
और ये जो ऑप्शन है, ये ऑप्शन आपको तब काम में आता है जब आप बैकग्राउंड पर कुछ करना चाहते हैं। जैसे देख सकते हैं अभी जो हमारा बैकग्राउंड है वो ग्रीन है, तो इस पर आप क्लिक करके यहाँ से देख सकते हैं कलर का ऑप्शन है, कलर पे क्लिक करके यहाँ पर सिंपल कलर के लिए यहाँ पर ऊपर में कलर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप सिंपल कोई भी वाइट, ग्रीन जो भी आप चाहे, ब्लू, ब्लैक ये सब ले सकते हैं। लेकिन आप ग्रेडियंट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको मिक्स कलर मिलेगा, जैसे कुछ इस प्रकार से मिलेगा, इस प्रकार से मिलेगा, इस प्रकार से देख सकते हैं। इसमें इस, इसमें आपको मिक्स कलर आपको दिखाई देगा। तो इस प्रकार से, तो इस प्रकार से जो है सो यहाँ पर आपको ले लेना है। यहाँ पर हमने बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लिया। अब आपको चलिए बताना हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो भी चीज़ हम यहाँ पर लिखना चाहते हैं वो सभी के सभी जो है सो हम यहाँ पर लिखावट वाला यहाँ पर जो है सो लिख लेते हैं। उसके बाद कलर वगैरह करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लिखते हैं यूट्यूब, इसको हम डिलीट कर देते हैं। आपको गौर से देखना है। लिखने के लिए हमें ए वाले पे क्लिक कर देना है। यहाँ नीचे में टेक्स्ट का ऑप्शन है, टेक्स्ट का ऑप्शन है और प्लस लिखा हो, या नहीं तो आप ऊपर में भी प्लस का ऑप्शन है वहाँ से भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। टेक्स्ट देख सकते हैं यहाँ पर न्यू टेक्स्ट का ऑप्शन है, इस पर डबल टिप टाइप करना है तो आपको आ जाएगा। यहाँ से इसको डिलीट करके यहाँ पर जो भी लिखना चाहते हैं वो यहाँ से आप जो है सो लिख सकते हैं। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं यूट्यूब, हमें यूट्यूब लिखना है और यहाँ पर यूट्यूब लिख के ओके पे क्लिक कर देना है। इसको हमें बोल्ड करना है, तो बोल्ड करने के लिए यहाँ पर जो है सो बी वाला देख सकते हैं, बी मोटा अक्षर में है, इस पर क्लिक करके यहाँ पर बोल्ड जो बी लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक कर देना है। ये थोड़ा मोटा हो चुका है। अब इसका साइज जो है सो हम यहाँ से बढ़ा लेंगे। साइज बढ़ाने के लिए देख सकते हैं इधर ही एक ऑप्शन है साइज वाला, टी जो है ई वाला, इसको हम साइज यहाँ पर बढ़ा लेंगे। साइज बढ़ाने के बाद यहाँ पर हम इसको सेट कर देते हैं। उसके बाद हमें ज़रूरत पड़ेगा एक यूट्यूब लोगो का। तो यहाँ पर जो है सो हमारे गैलरी में रखा हुआ है। तो फोटो के लिए हम बताए हुए थे बीच वाला ऑप्शन है, बीच वाले पे क्लिक करके यहाँ इंपोर्ट पे क्लिक जैसे करोगे तो यहाँ पर आपके गैलरी ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपके गैलरी में जो भी जहाँ पर आप रखे होगे वहाँ से जो सो आपको यूट्यूब का जो लोगो है वो ले लेना है। तो किसी भी फ़ोटो के बैकग्राउंड को रिमूव करने के लिए आपको जो है सो कैसे करोगे, अगर आपको नहीं पता है तो उस पर भी हमने वीडियो बनाया हुआ है, तो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ, वहाँ पर जाकर जो है आप वीडियो को बाद में देख लेना। तो यहाँ पर हमने जो है सो यहाँ पर लोगो ले लेते हैं। जैसे देख सकते हैं यूट्यूब का जो हम यहाँ पर लोगो लिए हैं, ओके पे क्लिक कर देना है। तो बाकी के जो साइड में है वो सब आपको नहीं दिखाई दे रहा है, तो इसे कहते हैं क्रॉपिंग करना। अगर आपको क्रॉपिंग करना नहीं आता है, जैसे हम यहाँ पर दिखाते हैं हम आपको थंबनेल हम बनाना स्टार्ट ही है। यहाँ पर हम फिर से एक अपना फ़ोटो लेंगे। जैसे देख सकते हैं हमारा जो ये फ़ोटो है इसके बैकग्राउंड में कुछ भी नहीं है, सिर्फ हमारा फ़ोटो है। तो इसे बोलते हैं क्रॉपिंग करना। अगर आपको क्रॉप करना नहीं आता है फ़ोटो को तो इसी के हम बारे में आपको बता रहे थे कि इस पर हमने वीडियो पहले से बनाया हुआ है, उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, बाद में जाकर आप देख लेना। यहाँ से इस प्रकार से हमने फ़ोटो भी ले लिए। अब हमें यहाँ पर लिखना है थंबनेल। तो फिर से हम सारा कुछ लिखावट वाला काम कर लेते हैं। ए पर क्लिक करके टेक्स्ट पे क्लिक करके यहाँ पर हम थंबनेल लिख देते हैं। हमने लिख दिया थंबनेल। इसके बाद इसको भी हम बोल्ड कर लेंगे।
क्योंकि बोल्ड अक्षर थोड़ा अच्छा देखने में लगता है। इसके बाद हमें क्या लिखना है, हमें लिखना है बनाना सीखे, तो डबल टैप करके फिर से हम यहाँ पर हिंदी में लिखेंगे, ओके पे क्लिक कर देना है। अब इसको भी हम थोड़ा बोल्ड कर लेंगे, बी पर क्लिक करके बोल्ड कर लेंगे। वीडियो को आप देखते रहिए, स्किप मत करना। यहाँ पर हम आपको जो भी डॉट होंगे वो सभी के सभी क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ से जो सो हम फिर से एक लिखेंगे। अब इसको, इसका साइज जो है सो हम बढ़ा लेंगे, देख सकते हैं। इसको बोल्ड करेंगे, इसके बैकग्राउंड में भी जो है सो हम कलर लगाएंगे। जैसे बोल्ड कर लिए, इसका साइज थोड़ा छोटा कर लेंगे। अब देख सकते हैं यहाँ पर हमने सेट कर दिया, सेटिंग हमारा हो चुका है। अब इसको कलर वगैरह करना है और ये जो हमारा यूट्यूब है इसके बैकग्राउंड में भी हमें कुछ लगाना है। तो देख सकते हैं जिसके बैकग्राउंड में आपको जो है सो कुछ लगाना है उस पर आपको क्लिक कर देना है। और एक बात आपको याद रखना है कि हम अभी लिखावट वाले यानी टेक्स्ट पे काम कर रहे हैं, तो यहाँ ए वाले ऑप्शन पर ही क्लिक रहने देना है। अब हम बैकग्राउंड पे क्लिक कर देते हैं, इसको ऑन करना है। ऑन करने के बाद देख सकते हैं हमारे बैकग्राउंड में बैक काला काला सा आ चुका है। इसको आपको बढ़ाना है। जैसे देख सकते हैं ये है लेफ्ट पेडिंग, तो लेफ्ट पेडिंग यानी लेफ्ट तरफ बढ़ेगा। उसके बाद है राइट पेडिंग, राइट की तरफ बढ़ेगा। अगर आप और बढ़ाना चाहते तो और यहाँ पर बढ़ा सकते हैं, तो हम यहाँ पर और बढ़ाएंगे। देख सकते हैं यहाँ से इससे ज़्यादा नहीं बढ़ रहा है, तो हमें इस पर डबल क्लिक करके यहाँ पर स्पेस लगा देना है। आगे में देख सकते हैं स्पेस लगाएंगे तो ये जो है सो बढ़ जाएगा, बहुत बढ़ चुका है। अब हमें क्या करना है, देख सकते हैं बैकग्राउंड हम लगा दिए हैं। अगर आप बैकग्राउंड का कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से जैसे वाइट, ग्रीन जो भी आप रखना चाहते हैं यहाँ से रख सकते हैं। तो हम कलर में जो है सो सिंपल सा वही हम रखने वाले हैं। उसके बाद हम यहाँ पर ये जो टेक्स्ट है यूट्यूब, इसका हम कलर चेंज करेंगे। जैसे हमें रेड करना है तो इस तरफ आओगे तो देख सकते हैं कलर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर जो भी रखना है रेड ब्लू वो यहाँ पर आप रख सकते हैं। तो हम यहाँ पर रेड कर दिए। रेड करने के बाद हमें थंबनेल वाले पे क्लिक करना है। थंबनेल को भी हमें यहाँ पर पीला कलर करना है, तो थंबनेल पे क्लिक करके कलर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें पीला कर देना है। अगर आप इसके कॉर्नर लगाना चाहते हैं बॉर्डर, तो वो यहाँ पर देख सकते हैं स्ट्रोक का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करके इसको ऑन कर देना है। और यहाँ पर जो है इसको बढ़ाना चाहते हैं तो देख सकते हैं इस प्रकार से यहाँ पर लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको चार पाँच या आठ दस के आसपास में ही रहने देना है। इसको थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं। अब आपको क्या करना है, बनाना सीखे, इसको अगर आप कलर करना चाहते हैं तो जिस जैसे हम आपको बता रहे हैं वैसे ही इसी ऑप्शन में आपको सारा चीज़ हो जाएगा। टेक्स्ट वाला ऑप्शन हमारे इससे ही काम चल जाएगा। यहाँ पर हम बनाना सीखे, इसको हम ब्लू करेंगे तो ब्लू वाले पे हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। इसके बैकग्राउंड में आप स्ट्रोक लगाना चाहते हैं देख सकते हैं, तो यहाँ पर क्लिक करके इसको कर देना है। इसमें वाइट हम करेंगे तो वाइट भी कर सकते हैं, जो भी आप कलर करना चाहेंगे वो कर सकते हैं, इसको बढ़ा सकते हैं यहाँ से। और अब जो है सो देख सकते हैं सिर्फ दो मिनट में इसके पीछे में हम बैकग्राउंड लगाएंगे। तो इसको हम कैसे लगाएंगे, यहाँ पर बैकग्राउंड का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पर इस बैकग्राउंड के कलर को जो है हम पीला कलर करने वाले हैं, तो यहाँ पर पीला पे हमें ले जाके इस ऐसे करना है। अब जो है सो हमें राइट का राइट के तरफ बढ़ाना है।
और लेफ्ट के तरफ भी बढ़ाना है। इस प्रकार से आपको बढ़ा देना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है सो हमारे फ़ोटो पे आ गया है। तो अब आपको क्या करना है, सही के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर देख सकते हैं सबसे स्टार्टिंग के तरफ आओगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा टू फॉन्ट। टू फॉन्ट पे क्लिक करोगे तो ये ऊपर आ जाएगा और यहाँ पर टू बैक, टू बैक पे आप जैसे क्लिक करोगे तो ये अंदर चला जाएगा। फिर से अगर आपको ऊपर लाना है तो टू फॉन्ट पे क्लिक करना है और उसके बाद जो है सो अंदर ले जाने के लिए टू बैक यानी पीछे की तरफ करना है। अब देख सकते हैं पीला कलर हमने कर दिया है। अब जो है सो यहाँ पर हमारा ये लिखावट है वाइट हो चुका है, तो इसको हम फिर से कुछ ब्लैक ब्लैक सा करेंगे जो दिखने में लगे। तो यहाँ पर हमने इस प्रकार से कर दिया। अब जो है सो क्या करना है, देख सकते हैं हमारा फ़ोटो जो है फ़ोटो का कलर वगैरह सही से नहीं आ रहा है, तो अब हमें फ़ोटो पे क्लिक कर देना है और यहाँ फ़ोटो वाले के लिए बीच वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ जो है सो आपको क्या करना है, कलर फिल्टर्स पे क्लिक कर देना है। यहाँ से जो है सो हम इसका सारा कुछ बढ़ाएंगे। सिचुएशन देख सकते हैं, सिचुएशन में आप इसके कलर को घटा बढ़ा सकते हैं। थोड़ा सा ये हमारा फ़ोटो जो था थोड़ा पीला पीला टाइप का था, तो इसको हम घटाएंगे क्योंकि थोड़ा वाइट दिखने में लगे। और इसके बाद नीचे जाएंगे, ब्राइटनेस का आप बढ़ा घटा सकते हैं, थोड़ा सा ब्राइटनेस हम इसको प्लस करेंगे यानी बढ़ाएंगे। और सबसे लास्ट में हमारा कॉन्ट्रास्ट है, कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा सा बढ़ाना है। ज़्यादा बढ़ाओगे तो देख सकते हैं फ़ोटो ख़राब हो जाता है, तो इसको जो है आपको जो आपको जितना देखने में सही लगे उतना आपको कर देना है। इस प्रकार से हमने बढ़ा दिया, सही पे क्लिक कर देना है। अब जो है सो अगर फ़ोटो के स्ट्रोक लगाना चाहते हैं फ़ोटो पर जैसे कोर, तो आप यहाँ से लगा सकते हैं, देख सकते हैं लग गया। इसको बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं। इसमें आप कलर भी चेंज कर सकते हैं, जो भी कलर आपको पसंद आता है उस कलर में यहाँ पर रख सकते हैं। यहाँ पर हम इस कलर पे क्लिक कर दिए। अब क्या है, एक और ऑप्शन है जो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। यहाँ पर देख सकते हैं शेडो, शेडो यानी परछाई के तरह यह काम करता है। शेडो पे आपको क्लिक करके ऑन करना है। देख सकते हैं शेडो आपके फ़ोटो के जो है सो चारों तरफ ये लग रहा है इस प्रकार से, देख सकते हैं। इसका कलर अगर हम चेंज करेंगे तो वो भी कर सकते हैं, जैसे इस प्रकार से हमने कर दिया। अब जो है सो आपको क्या करना है, जैसे परछाई को आप सिर्फ लेफ्ट के तरफ दिखाना चाहते हैं तो वो भी बढ़ा सकते हैं, जैसे वाइट कर दिए। परछाई को जो है सो अगर आप लेफ्ट कर, करोगे तो लेफ्ट होगा, राइट करोगे तो राइट होगा। तो इस प्रकार से देख सकते हैं हम थोड़ा पीछे हम कर दिए। और उसके बाद अगर आप जैसे करना चाहते हैं, इसे ऊपर करना चाहते हैं या नीचा करना चाहते हैं तो वो सब यहाँ पर आप कर सकते हैं इजीली। तो यहाँ पर हम अपने अनुसार रखते हैं, परछाई हमारा वही कलर में रहेगा जो कॉर्नर बना हुआ है। इस प्रकार से हम देख सकते हैं हमारा थंबनेल जो है सो कंप्लीट हो चुका है। अब यूट्यूब का जो लोगो है इसको हम थोड़ा सा ऊपर करेंगे। तो यूट्यूब के लोगो को ऊपर करने के लिए आप इस पर क्लिक करके भी ऊपर कर सकते हैं, या नहीं तो यहाँ पर देख सकते हैं पोजीशन का ऑप्शन है, पोजीशन पे आपको क्लिक करके ऊपर नीचे दाएं बाएं किधर भी आप कर सकते हो। तो यहाँ से हम थोड़ा सा ऊपर करेंगे तो एक पॉइंट और ऊपर कर देते हैं और उसके बाद थोड़ा सा हम जो है सो राइट की तरफ ले जाएंगे। तो इस प्रकार से आप थंबनेल बना सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसके अलावा अगर आपको किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम आता है तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं, हम आपको बताएंगे।
अगर आपको दूसरे टाइप का थंबनेल बनाना है तो वो भी आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं, उस पर भी हम आपको वीडियो बना देंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद है तो वीडियो को लाइक करके ही जाना, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, thanks for watching this video.